नमस्कार दोस्तो स्वागत पिर से नए वीडियो मैं आपका दोस्त मनीज सर्मा आप देख रहे हैं मैं रिट्वीटर रहा हैं मनीज पारशनल दोस्तो आज मैं आपके लिए बहुत इच्छा एक टॉपिक लेके आया हूँ आज मैं बताने वाला हूँ जो लोग दुबले पत आज सकते हैं दोस्तो आज के समय में जितने लोग अपने मोटापय को लेकर के बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं उसी तरह से पतले लोग अपने पतले पन को लेकर के बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं मोटे लोग तो क्या करते हैं अपने एक्ससाइज करके या ड आप हमेशा सुद्ध खाना खाईए और जो भूक बढ़ाने वाली दबाईया होती हैं उनका उप्योग कर सकते हैं और दोस्तो इन देशी नुक्सों को अपना करके आप अपने बजन को बहुत जल्दी तेजी से बढ़ा सकते हैं जो लोग जिम करते हैं यह नुक्से उनके ल जो अपने डेली रुटिन में लेनी चाहिए हैं जिससे कि आपके स्रीश का बजन बढ़ सके आपको जो सामिल करनी है अपने दिन चर्ण के अंदर तो सबसे पहले क्या है आपको दिन में कम से कम चार केले खाने हैं केला जो होता है हमारी सरीश के अंदर बहुत जल्दी करके आपको रोजाना कभी भी पी सकते हो यह बहुत ही अच्छी चीज होती है दोस्तों आपके सरीज के अंदर सारे रिकबल को परदान करेगी यह आपके एमुनिटी पौवर को मजबूत करेगी और जो आपका लीवर बहुत जादा कमज़र होता है उसको बहुत जल्दी सैथ को पीने से पहले आपको एक बात सुननी होगी आपको करना क्या है दूद और सैथ कभी भी आप मिला करके पीते हो तो हमेशा दूद को ठंडा होना चाहिए कभी भी दूद गरम नहीं होना चाहिए कभी भी सैथ को गरम दूद में नहीं पीना चाहिए आपको नॉर्मल 10 बादाम और उसके साथ में 5-7 खजूर और दोस्तों 4 अंजीर अंजीर को आप जानते ही हो अंजीर बहुत अच्छी ताकतवर चीज होती है इन तीनों को आपको करना क्या है एक मिक्सी में ग्राइंड करके इनको पीश लेना है तोड़ा सा पेश्ट बन जाएगा पेश्ट दूद के साथ या आप कोई भी शेक बना सकते हो उसमें इन तीनों चीजों को मिला करके आप पी सकते हो दोस्तों यह जो चीज में बताने वाला इन में आप कभी भी कर सकते हो और दोस्तों आप देखिएगा 5-10 दिन के अंदर आपको फरक दिने लग जाएगा यह काफी अ पर डे आपको कोई सी भी एक दाल यूज करनी है यह हमारे सरी में बढ़ाने बहुत ज़्यादा उपयोगी होती है दोस्तों यह जो लाश्ट मैं आपको डाइट बताने बाला हूँ यह बहुती अच्छी डाइट है आप इसका उपयोग पर डे कर सकते हैं आपको करना क्या देशी चने जो होते हैं काले वाले चने होते हैं उनको आपको श्याम को गला के रखना है इसके साथ में आपको क्या लेना है पांस से दस किसमिस और दोस्तों उनके साथ में क्या करना है आपको आठ से दस बारा बादाम इन तीनों चीजों को मिला करके एक साथ चने बादाम क किसमिस आपको आभशकते अनुज़ार अपने रात को गला करके रखना है सुबह इनको साप करके डंग से सुबह खाली पेट इनको खाना है यह जो चीज है देसी चीज है यह जो डाइट में आपको बता रहा हूं काफी समय से पुराने लोग इसका उपयोग करते आ रहे हैं चना किसमिस बादाम हमारे सरी के लिए बहुत ही अच्छा उपयोगी होता है दोस्तों चने से क्या होता है हमारे सरी के अंदर वेट बढ़ता है यह एक ऐसी डाइट है जो देसी डाइट होती है काफी सारे पहलवान और बड़े-बड़े बोड़ी विल्डर इसका दोस्तों आज आपको पांचो डाइट के बारे पता चल गया होगा आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलता हूं नए टोपके के साथ तब तक के लिए धन्यवाद